नमस्कार दोस्वों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्वों 33 कोटी देवी देवताओं ने दे दिये हैं शंकेत अब आपके जिवनकाल में शफलता का किरन जाकने वाली है हजिया दोस्वों हम आप शबी को बता दें कि अब आपके मस्दिक्स में आपके शोय हुए किश्मत की किरन जग मगाने वाली है क्योंकि दोस्वों हम आप शबी को बता दें कि या शुमे बर्मांड के शमस देवी देवता आपके शाह था चुके हैं जिया दोसों हम आप शिभी को बता दें कि दोस्तों आपने अपने जिनकाल में एश्वी शारी शमश्याओं का श्रमना क्या है जिन में आपको इश्वर का शाथ मिला है जिया दोसों और इनी शिभी के कारण आपका होशला भी बुलंद रहा है हर शमश्याओं को शमधान कि आपका मन बहुत या अस्तीर हो चुका है और आपको लगने लगा था कि आपकी जुनकाल में अब बदलाव हो ही ने शक्ता शायद भगवान का हाथ ही आपकी जुनकाल से हट चुके हैं लेकिन दोसों आप शबी को बता दें कि बुराई कितना भी ताकत लगा ले सच्चाई के शामने उन्हें हार माननी पड़ती है जिया दोसों और या शुमाई भी आप शबी की जुनकाल में आपकी सच्चाई का जित दिलाने शबी देवी देटाओं ने भी गभाई दे दी है जिये दोसों तो दोस्तों अब आप शुमाई की जुनकाल में बर्मान के शबी देवी देटाओं ने जो शंकेत दिये हैं उनके अनुशार आपको कौन-कौन से बातों का ध्यान अगना होगा शातिया देवी देवता आपको कौन-कौन से बड़ी खुशकबरी देने वाले हैं इन्हें शबी की बहुत ही महत्कुन जनकारी गरों के गोचर प्राधारित है तो दोस्तों वीडियो को अंधर तक देखेगा शादे दोस्तों यश में आपको कौन से शावधनियां भी रखनी चाहिए ताकि 33 कोटी देविदेटाओं का अश्वी मिश्रबाद आप शबी क जिम्यदारी होगा बश्रम इस बात की गरेंटी देते हैं कि दोस्तों वीडियो को अगर आप शुरू से लेकर अंतर तक देखेंगे तो दोस्तों आपको जीवन में बहुत यह अच्छा ज्यान प्राप्त होगा और आप खुशी के नुपतिया वश्य करेंगे जियां दोस दोस्तों बात करते हैं शुरूआत करते हैं भगवान श्रीकिष्ण के एक बहुत यच्छे ग्यान से दोस्तों एक भक्त थे उन्होंने 20 शाल तक लगतार भगवद गीता जी का पाट किया अंत में भगवान ने उनकी प्रिक्षा लेते हुए कहा अरे भक्त तू सोचता है क कि मैं तेरे गीता के पाट से खुश हूँ तो ये तेरा वहम है मैं तेरे पाट से बिलकुल भी प्रशन नहीं हुआ जैसे ही भक्त ने सुना वो नाचने लगा और जूमने लगा भगवान ने कहा अरे मैंने कहा कि मैं तेरे पाट से खुश नहीं हूँ तू नाच रहा है भ कि आपने मेरा पाठ कम से कम शुना तो शही इसलिए मैं नाच रहा हूं जिया दोसों और इस प्रकार दोस्तों भगवान भी हमारा परिक्षा लेते हैं तो दोस्तों अगर भगवान अमें कोई भी परिणाम दे हमें उन पर खूश रहना चाहिए क्योंकि भगवान अच्छे क कर पता से लेंगे तो दोस्तों भगवान शुरीकिश नकाया अग्यान अगर आपको अश्या लगा हो तो दोस्तों वीडियो को एक प्याराश लाइक जरू करें और इनके लिए कमेंड बॉक्स मिक दें जैस रिकिशना रादे रादे तो आए दोस्तों बेशी के शाथ बात पुषिवे के चुनकाल में बहुत तीक गेहरा पर्भाव अब पढ़ने वाले हैं जेदोस्तों आने वाले शुमे में दोसे चार दिनों के अंदर शकार्तम की चार धारा की लोगों के शंपर्क में रहने का आपको अवश्या प्राप्त होगा जिए दोस्तों जिससे आप अंदर शकारत्मक बदलाव भी महसुर करेंगे 33 गोटी देविदेताओं के और शिरबाद से यश्में आपको हर छेतर में लाब मिलने वाले हैं जिवन अस्तर को शुदारने के लिए विश्यद्धान्त वादी तथा वयापक दरिश्टी कौन भी आप रखेंगे और दोस्तों ये आपके लिए बहुत यदा शकारत्मक सोचोगी जिवन दोस्तों हम आप शिवन को बता दें कि 33 गोटी देविदेताओं के शिरबाद से अब आपके परभावल सी लोगों से शंपर्क बनने वाले हैं जिवन दोस्तों और उन्षी आपको रहन सहन की नई नई जानकारियां मिलने वाली हैं शमाजी वाफिर राइनिती गतिकों में भी अपनी उपस्तिती रखें दोस्तों विद्यारती गंड अपनी कारे शमता पर पूरा विश्वास रखें 33 कोटी देविदेताओं के श्रीबाद से अब आपको हर कारियों में शुपलता की प्राप्ती हुई दिखाई दे रही है जिया दोस्तों याश्यों में वे पूरी तरीकेश अपनी पढ़ाई के प्रती भी एक गर्चित रहे हैं क्योंकि इशुवर का श्रीबाद आपके शाथ है तो दोस्तों यकीनियन मानिए आपके कारियों में आपको शुबलता की प्राप्ती होगी आगे परिछाओं में इसी समस्या को हल मिलने से आपका शोय आत्मक रवाया रहेगा जो कि आपके घर परवाल के लिए बहुत यह शाबित होगा जिया दोस्तों आप शुबी को बता दे कि 33 कोटी देवी दिताओं का शुरबात अब आपके शाहत रहने से किसी प्रतिश्टित व्यक्ति से मिलन का आउशर भी आपको प्रात होगा धार्मिक क्रिया कलापों में भी वैस्ता बनी रहेगी जिसे तन और मन दोनों फरफुलित रहेंगे मित्रों शला भागी उदय दायक शावित होगा जिया दोस्तों कोट के में जो भी उपस्तित है वह आपके पक्सम होंगी यह ग्रहों की योग या 33 कोटी देवदेताऊं बनाएंगे जिसे दोस्तों आप श्रवी का जीवन पूरी तरह बदलने के रास्ते पर आएंगे दोस्तों आप श्रवी को बताएं कि आश्मे आपको 33 कोटी देवदेताऊं का इश्मरन करना चाहिए हमेशा अपने जुनकाल में जय भोली नत्यात जैश्री नाम रफ्रहर महादेव के नामों को लेना है शुवाःशाम के नाम यह नाम ही एक बड़ा मंत्र है सच्चे मन्से शुवाःशाम इस मंत्रों को इस नाम को आप जब कर लेंगे तो दोस्तों यकीन मानिए 33 कोटी दिव देताओं उपर इतना किरपा दिश्ची बर्षाएंगे कि जुनकाल की शारी आपकी परिशानियां घत्म हो जाएंगी जय हनुमान शंकट मोचन जय मातादी जय मदुर्गे शभी का नाम आने वाले शुम में अब आपको ल चार दिनों तक बहुत किरपा दिश्ची बर्षाने वाली है जय दोस्तों हम आप शिव को बिता दें कि वह विशाए आप शिवी के लिए बहुत भी बहतर शावित होंगी इसलिए उन पर तुरंद अमल करना आपके लिए बहुत ज़र्य होगा इसको पान दोस्तों 33 कोटी दिव दिताओं के शिर्वाश से अपनी विचार धारा तथा युजनाओं पर अमल करने का उचित समय है आप अपने कारे को बहतरिन तरीके शे पूरा करने में भी शक्चम रहेंगे घर की रिद्येख रेक तता शुक्ष विदाश मंदी कारियों में भी आपका बहतरिन शम को और अधिक निखारेगी शमाल में आपका मान शमान बढ़ाएगी कोई रुका हुआ या फिर अटका हुआ पेशा भी यश्म मिलने का परवल शमाना पर रही है जिया दोस्तों अगर आप कहीं पर इन्वेश करना चाहते हैं तो दोस्तों ये शमे 33 कोटी दिव दिताओं क की शुबी दिताओं का अशिरुबाद आप शुबी के चारों और चक्र की तरह घूमने वाले हैं जिनसे दोस्तों आपके अंतर एक अलगी उठ्जा का एक अलगी शक्ति का आप शास्त करने वाले हैं इसलिए दोस्तों यश्मे पूरे जोस वा फिर मेहनत के शाथ अपने क कारियों को करते रहें कारियों के प्रती प्र्यास्त रहें जिस् ense tota के दोर में खुद को शौबित करने का यह आपके लीए बहुत यह अच्छा मुखा है जिब 33 कड़एउस को शुरुबात आपके शाहत है जो भूल शेब शव्मे को परवाद ना करें यह अशी लोगों का शमय काप शही तरके से सदी प्योग करें 33 कोटी दिविद्द्दाओं के श्रवाज से कुष में अपने रूची पुनकारियों में भी व्यास्त वयत्तित करने से आपका शारिक और मानसिक इस्पूर्थी बनी रहेगी आप अपने महत्पुनकारियों को पूरी उर्जा के शा जान बढ़ेगा और दोस्तों याश में उसकी वज़ाची आपके वाईवार में बहुत ही शकारत्मक प्रिवितन आएंगे जिया दोस्तों तो याश में धार्मी स्वलों पर जाएं पूजा पाट करें भक्ति भाव पर यकिन करें दोस्तों आपको बिता दें कि जितना भगवान आपके करीब आएगा जितना आपने कामों को भगवान के ऊपर छोड़ देंगे दोस्तों उतना ही आपके कामों के अच्छे परिणाम आएंगे कभी पिपनी काम को करतेश में ज्यादा गुशा ना करें चिचीड़ा पन अपने अंदर ना आने दें दोस्तों नजदी की रिष्टेदारों का अगमन होगा तथा आप शीय विचारों का अदान परदान घर के वातारों को खुश्टमा बना कर रखेगा कि इसे इस मुद्दे पर भी विचार भिमश हो सकता है युवाओं को कि वरिष्ट व्यक्ति के शानिति में अपने शमय श्या का हल मिल सकता है जिसे दोस्तों आप शबी के जुनकाल में खुशियों की एक अलग जलग दिखेगी दोस्तों आपको बता दें कि आज के दूपहर के बाद ही प्रस्तितियां आपके लिए बहुत ही और प्रतियाशित लाब उत्पन कर रही है तो दोस्तों शमय के शाथ अपने क शबी देविदेवता आपको कौशी विशेर शाधनियां रखने के लिए कहती है कि दोस्तों यह शमय आने वाले दोस्ते चार दिनों में आएके शाथ साथ वई भी हो शकता है अपने अनावश्य खर्चे पर रोग लगाए अपनी कोई भी उजना कीशी के शाथ सेयर ना कर है यह वावर्ग घूमने फिरने में अपना शमय वैतित ना करें जो दोस्तों इससे आप नुक्षान कर बेठेंगे ज्यांदोसों इसको प्रांद दोस्तों यह में आपके लव लाइफ के लिए शमय होंगे 33 कोटी देविदेवताओं के श्रबाश यह पारिवरिक जून के आपके लिए बहुत यचा रहेगा श्रादतों इसमें श्वास की बात करें तो भगवान और देविदेताओं के शिरुबाश यह स्वास यह में आपका उत्म रहेगा प्रंतु घर के किसी वरिष्ट व्यक्ति के श्वास को लेकर चिंता रह शकती है इसलिए लब परवाही ना करके तुरंद इलाज कराएं तो वीडियो के अंत में एक बहुत यह अच्छा ग्यान कि अच्छे कर्म किजिए क्योंकि बुरे कर्म हजारों जनमों तक पीछा नहीं छोड़ते शदियां गुजर गई मगर आज भी कोई माबाप अपनी बेटी का नाम के कई और मंत्रा नहीं रगता बुरे कर्मों की कारण ही होली का और रावन ढ़लते हैं यह दोस्तों तो आप भी अपनी